सुप्रभात नमस्कार स्वागत है आप सभी का आप देखने हैं सुबर नौ बजे मैं हूँ फृती सिंग आईए शुरुआत करते हैं मुख्य समझारों के साथ आगामी लूग सबाचुनाओं से पहले संसद का आखरी पूर्ण सत्र 11 दिसंबर से 8 जन्वरी तक संसद का शीत कालें सत्र बुलाने का सरकार का फैसला संसदिय मामलों की मंत्री मंडलियर समिती ने राश्पती रामनात कोविन से की अनुष्यंसा 20 कारे देविसों में 3 तलाक से जुड़े बिल और अध्यादेश समेत कई एह मुद्दों पर होगी चर्चा सिंगापूर में 13 वे पूर्वी एशिया शेखर सम्मेलन में एशिया प्रशान शेत्र के राजनीतिक सुरक्षा और व्यापार से जुड़े मुद्दों पर विशेश शुरूप से होगी चर्चा पूर्व सत्र को आज संबोधित करेंगे प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी आसियान भारत ब्रेकफ़स सम्मेलन में हुए शामिल भारत हाकताउन की विजेता टीमों को किया सम्माद राजिस्तान विदान सबाच चुनाओ के लिए बीजेपी ने जारी की 31 उमीदवारों की दूसरी सूची कॉंग्रेस की पहली सूची का इंतजार सीड बटवारे पर असंतोश के बीज तेलंगाना में टीडिपी और कॉंग्रेस की दूसरी सूची जारी नाम वापसी के बाद मद्रिप्रदेश में 2932 और मिजोरम में 201 उमीदवार चक्रवाती तूफान गजा के तमिलाडू और पुदुचेरी तर से आज शाम गुजननी के आशंका के मद्दिनजर अलर्ट पर नौसेना हालाद से नेपटने के लिए 30,000 से जादा बचाव कर्मी तयार तमिलाडू के छेज जिलों और पुदुचेरी में शैक्शनिक संस्थान बंद बांधों जीलों और नदियों के लगातार की जा रही है निगरानी और रिंग में पंच का दम दिखाने को तैयार भारती मुक्केबास दिल्ली में आग से शुरू हो रहे महिला विश्व मुक्केबासी चैंपिन्शिप में मेरी कौम पर सबकी निगाहे एतिहासे छटी बार स्वर्णिम पंच की उमीद भारत के 10 सदस्य टीम समेथ 72 देशों के खरीब 300 खिलाडी ले रहे हैं हिस्सा संसद का शीत काली इन सत्र अगले महिने की 11 तारीक से बुलाए जा सकता है जो खरीब एक महिने तक चलेगा संसद ये मामलों की मंतरी मंडलिय समिती ने 11 दिसंबर से संसद का शीत काली इन सत्र बुलाने का फैसला किया है और इसके लिए राश्रुपती रामनाद को विंसे अनुशंसा की गई है ये सत्र आठ जनवरी तक चलेगा इस बारे में संसद ये कारे राजजवंतरे विजगोयल ने कल जानकारी दी उन्होंने कहा कि इस बार शीत काली इन सत्र में 20 कारे दिवस होंगे उन्होंने बताया कि सत्र के दोरान कई महतवपून विधैक दोनों सद्रों में पारित कराए जाएंगे संसद का शीत काली इन सत्र अकसर नवंबर में शुरू होता है लेकिन ये लगातार दूसरा साल है जब शीत कालिन्ज सत्र दिसंबर में बुलाय जाएगा इस बार पांच राज्यों में हो रहे विधान सभा चुनाओ कि ओ शीत कालिन्ज सत्र में देरी की बजा माना जा रहा है कैबिनेट की संसदिय मामलों की समती ने ये तै किया है कि अगला सीत कालिन्ज सत्र 11 दिसंबर से 8 जन्वरी तक रहेगा लगबग एक माह चलने वाले इस सत्र में 20 कारे दिवस मिलेंगे और मैं समस्ता हूँ कि इसमें तीन अध्यादेश हो और कई महतपूर्ण बिलों के उपर चर्चा होगी तीन जो महतपूर्ण अध्यादेश हैं उसमें एक मुसलिम महिलाओं के अधिकारों को लेकर है दूसरा इंडियन मेडिकल काउंसिल के उपर है और तीसरा कंपनीज अमेंडमेंट के उपर है इसके लावा आठ राजे सभा में और पंद्रा लोग सभा में महतपूर्ण जो बिल हैं उस पर चर्चा होगी और मैं समस्ताओं की बहुत से और महतपूर्ण विशे आएंगे सरकार पहले से ही कहती है कि वो हर विशे पर जो भी संसद में नियमों के अनुसार है उस पर चर्चा करने के लिए तैयार है और अब खबरें प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी के सिंगापोर दौरे का आज दूसरा दिन है प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी आज सुभा आसियान भारत अनौपचारिक बिक फर्स सम्मिट में शामिल हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आज 13 पूर्वी एशिया शिकर सम्मेलन के पूर्ण सत्र को संबोधित करेंगे सम्मेलन में एशिया प्रशान शेत्र के राजनीतेक सुरक्षा और व्यापार से जुड़े मुद्दो पर विशेश रूप से चर्चा होगी साती सूचना और संचार प्रवधियोगी की समार्ट शेहर समुद्री सैयोग और सीमा पार आतंगवाद के मुद्दो पर भी समेलन में चर्चा की उमीद है प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने भारत सिंगापूर हैकाथान के प्रतिभागियों से मुलाकात की और 2018 के विजेताओं को पुरसकार भी प्रदान किये प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने भारत सिंगापूर हैकाथान के प्रतिभागियों से भी इस दौरान मुलाकात की और 2018 के विजेताओं को इस दौरान पुरसकार उन्होंने प्रदान की इससे पहले प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने सिंगापूर में कलक्षित्रिय व्यापक आर्थिक भागिदारी शिखर सम्मेलन में शिरकत की इसमें सदसे देशों के बीच प्रस्तावित मुक्त व्यापार समझोते को अंतिम रूप देने पर हुई प्रगती की समीक्षा की गई इसमें प्रधान मंत्री ने कहा कि भारत बहतर व्यापक और संतुलित शित्रे आर्थिक साज़ेदारी के लिए समझोते के जल्द अंतिम रूप देने के लिए प्रतेबद है जो सभी देशों के लिए फाइदेमंद साबित हो मुक्त व्यापार समझोते को लेकर ये बाचीट 16 देशों के बीच चल रही है इनमें 10 आसियान देशों के लावा भारत ऑस्ट्रेलिया चीन जापान न्यूजिलेंड और कोरिया गर्डराज ये शामिल है प्रणिलेंड प्रणीज फ़िए फिजडरा गर्म आदेशों के लिए बेच्ट लगर्डराज पितन सुम्सांसब छेशेओ थखने को टेशिव टेश्च पहुंट पैस्ट पराज़ ये शुन चुल अप्राज़ जाटान भडराज भ्राज़ पितनी तबनेत है गालाज ब शुद बेनिफिट ओल्ड अल्ड में आए सदस्ते देशों के नेताओं के संवान में किया गया विदेश मंत्राले ने बताया कि डिनर के लिए प्रिधान मंत्री नरेंदर मोदी के सिंगापूर करन्वेंशन सेंटर पहुँशते ही मातमा गांधी के वैशनव जन का संदेश स्क्रीन पर दिखाया जाने लगा इस दोरान प्रधान मंतरी नरींदर मोदी पूर्वी एशिया सम्मिलन में हिस्सा लेने आए नेताओं से भी मिले सिंगापूर्ड में प्रधान मंतरी नरींदर मोदी ने बुद्वार को कई दूई पक्षिय बैठे के भी की उन्होंने अमेरिका के उपरा श्रबते माइक पेंसे मुलाकाद की इस दोरान प्रधान मंतरी नरींदर मोदी ने एक बार फिर आतंगवाद के मुद्वाद के मुद्वार के पर पाकिस्तान का नाम लिए बिना कहा कि दुनिया में कहीं भी आतंग की हमले होते हैं उसकी जन्स्थली आखिर में एक ही पता चलती है उन्होंने कहा कि दुनिया में हुए आतंग के हमलों के सुराख और लीड्स एक ही सोर्स और प्लेस पर जाकर खत्म होती है प्रधानपंत्री ने अमेरिका को भारत में रक्षा उपकरन बनाने के लिए आवंत्रित किया, प्रधान पंत्री नरिंदर मोधी ने कहा कि भारत अर्निक शित्रों में निर्यात का प्रमुक के इंदर बन सकता है, विदेश सचेव जगोखले ने बताया कि अमेरिकी उप्राश्पती ने माना कि भारत ने खेत्रिय और अंतराश्ट्री मामलों में आर्थिक और राजनाइक रूप से दोनों नेताओं के बीच उर्जा, रक्षा, सहयोग और स्वतंत्र और मुक्त भारत प्रशान्थ की जरूरत समेथ एहम द्वीपक्षिय मुद्धो पर चर्चा की ऑन्तर प्रच करी जरूरत समेथ, वीज और टूरत अधिश, वीज ऐस रूब स्वत्पट इजर प्रच वस की जरूरत धर ब्यादाँ का रूरत अंतरूरत साही प्रवाटू इसांटू है as a way of expanding trade. Another area which we felt also would be important on the economic front would be the defense sector. There, of course, both sides agreed that there has been a substantial announcement in our defense relationship, in our imports of equipment from the United States. But Prime Minister in particular stressed that there was a great opportunity for the United States in India in making defense equipment and in setting up defense industry in India, not only because India is a substantial market, but because the way we are placed regionally, we can become a hub for exports to the rest of the region. So he conveyed to Vice President Pence that he hoped the Trump administration would recognize this as a new opportunity, as a new economic opportunity, as well. The Indo-Pacific did come up for discussion. Prime Minister referred to his speech here in Singapore in June at the Shangri-La Dialogue, in which he had outlined India's vision on the Indo-Pacific. We conveyed to Vice President Pence that his vision of the Indo-Pacific was gaining acceptability and that we should utilize the forthcoming East Asia Summit to further build upon that. Vice President Pence also spoke of a free and open Indo-Pacific. He felt that India's contribution in ensuring this would be important. And we then discussed how both sides can strengthen cooperation in this area to ensure that this is an area of growth, of prosperity, of development and of benefit for the countries of the region in the future. Pradhan Mantri Narendra Modi सिंगापूर में ऐस्ट्रेलिया के प्रधान मंत्री स्कॉट मॉरिसन से भी मुरकात की। दोनों निताओं के बीच व्यापार निवेश को बढ़ाने को लेकर चर्चा हुई। साथी रक्षा सुरक्षा समेट का एक शेत्र में सहयोग बढ़ाने पर चर्चा हुई। प्रमुक शेत्रिय भागिदारों के साथ संबंदों को बढ़ावा देने की भारत की आक्ट इस्ट नीती के तहट प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने थाइलेंड की प्रधान मंत्री जनरल प्रेयृत चान ओचा से भी मुलकात की। इस दोरान दोनों ने ताउने व्यापार और निवेश, रक्षा, सुरक्षा और संपर्क सुविधाओं के बारे में चर्चा की। और अब खबरे पास राज्यों में विधान सभा चुनाओं से जुड़े। राजस्तान विधान सभा चुनाओं के नामानकन के तीसरे दिन कल भारतिय जनरता पार्टी और कॉंग्रिस के उमीदवार सहित कुल 119 उमीदवारों ने नामानकन दाखिल किये। अब तक 152 उमीदवार नामानकन दाखिल कर चुके हैं। नामानकन के आखरी तारीक 19 नमंबर है। इस बीच भारतिय जनरता पार्टी ने कुल 31 उमीदवारों की दूसरी सूची कल जारी कर दी। इस सूची में पार्टी के 6 मौजूदा विधायक और कुछ मंतरियों के नाम शामिल है। वही 15 मौजूदा विधायकों और तीन मंतरियों को टिकेट नहीं दिया गया है। 200 सदस्य विधान सभा में बीजेपी अब तक 162 उमीदवारों के नामों का एलान कर चुके हैं। राजस्तान में अगले महीने होने वाले विधान सभा चुनाओं में कॉंग्रिस महासचेव अशोग गहलौद और प्रदेश कॉंग्रिस सचिन पाइलिट भी मैदान में उतरेंगे। अशोग गेलोट ने कहा कि वो खुद और सचिन पाइलेट चुनाव लड़ेंगे फिलाल दोनों ने तक किन सीटों से चुनाव लड़ेंगे से लेकर ऐलान नहीं हुआ है लेकिन अशोग गेलोट जोदपुर की सरदार पुरा सीट से चुनाव लड़ते रहे हैं टेकट बटवारों को लेकर चल रही गहमा गहमी के बीच कल बीजेपी सांसद हरीश मीना कॉंगरिस में शामिल हो गए कॉंगरिस ने अभी तक उम्मीदवारों की सूची जारी नहीं की है चुनाव आयोग ने मद्यप्रदेश में चुनाव तयारियों पर संतोष जताया है मुखी निर्वाचन आयोग तोपी रावत ने राजजी के दो दिन के दोरे के बाद कल भोपाल में कहा कि आयोग स्वतंद्र निश्पक्ष और पारदर्शी चुनाव कराने के लिए प्रतिबद है इंदोर और भोपाल में चुनाव प्रक्रिया से जोड़ी कलेक्टर, पोलिस अधीक्षिकों और अधिकारियों के साथ बैठकों की दोरान चुनाव आयोग ने जिलावार तैयारियों की समीक्षा की आयोग ने राजने तक दलों की ओर से उठाए गए तमाम मुद्दों को हल करने के लिए राजजे चुनाव मशीनरी को प्रभावी कदम उठाने के नुर्देश भी दिये मुकी निर्वाचन आयोग तोपी रावत और चुनाव आयोग सुनील अरोडा और अशोक लवासा ने दिव्यांग व्यक्तियों के सुविधा के लिए सोगम में पॉर्टल लाब भी लॉंच किया मुकी चुनाव आयोग ने बताया कि मद्देश में चौदा हजार मुथों पर मद्दान प्रप्रियात का वेब कास्ट किया जाएगा ये भी बताया कि राज़्य में अब तक 21 करोर से जादा नकदी जब्द की गई है कमीशन ये अब दावे के साथ कह सकता है कि मद्देश में सारे अधिकारियों ने बहुत करमचता से, लगन से और महनस से नित्रत के निर्देशों का पालन करते हुए काम किया है और तैयारियां बहुत संतोशनक इस्तर पर पहुची है और उमीद की जानी चाहिए कि अगले बारा दिनों में भी इन तैयारियों का परियाप रहाओ पड़ेगा और मद्देश में अच्छा चुनाओ, फ्री, फ्यर और प्रेडिबिल एलेक्शन हो सकेगा मद्देश और मिजुरम विधान सभा चुनाओ के लिए नाम वापसी की प्रक्रिया कल पूरी हो गई मद्देश में कल 538 उमीद्वारों ने अपने नाम वापस ले लिए जिसके बाद 230 सदस्य विधान सभा में अब 2932 उमीद्वार चुनाओ मैदान में रह गए है वहीं मिजुरम की बात करें तो तीन उमीद्वारों के नाम वापस ले जाने के बाद अब 201 उमीद्वार चुनाओ मैदान में हैं दोनों राज्यों में 28 समंबर को वोट डाले जाएंगे और धर तेलंगाना में भी नामानकन प्रक्रिया जारी है और उमीद्वार नामानकन दाखिल कर रहे हैं तेलंगाना के कारेवाहत मुख्य मंतरी के चंदर शिकर राओ और उनके कई मंतरी मंडलिये सहयोगियों ने कल नामानकन पत्र भरा भारते जनर्दा पार्टी के वरिशनेता सी रामचंदर रेड़ी ने भी कल खेरता बाद से नामानकन भरा इस बीच टीरेस ने विधान सभा चुनाओ के लिए 10 और उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी कॉंग्रस और टीडीपी ने भी कल अपनी दूसरी सूची जारी कर दी कॉंग्रस की दूसरी लिस्ट में 10 उम्मीदवारों के नाम है इसी के साथ वो अब तक 75 उम्मीदवारों के नामों का एलान कर चुकी है इस दौर में राज्य विधान सभा की 72 सीटों के लिए 20 तारिक को वोट डाले जाएंगे केंद्री ग्री मंतरी राजनाच सिंग उत्ता प्रदेश के मुक्यमंतरी हो गया देतनात और बीजेपी के स्टार प्रचारक और अपिनेतरी हेमा मालिनी ने पार्टी उमीदवारों के समर्थन में प्रदेश के विभन स्थानों में चुनावी सभाएं की केंद्री ग्री मंतरी राजनाच सिंग ने बिलासपुर में चुनावी राली को संबोधित किया उन्होंने पहले दोर में शांदार मतदान के लिए राजी की जरता को धन्यवाद दिया और बीजेपी के और से प्रदेश और गरीबों के हित्मे किये गए कामों की चर्चा की गरीब के परिवार में भी सोचाले बंदे शाहिए कि और अमीरों के परिवार में परिवार में ही तोचा दे नहीं होनी चाहिए गडी परिवार के बाताओं गहनों की हिज़प और अफ्मत होगी इस रहें दोस्तान में चिल्ता करने वाली पहली तरकार इनी कोई आई है तो मोदी जी के निया तुर्ट में गहनों भाजों अभ़वों की तरकार है इस बीज़ बीजेपी के तरफ से उत्ता प्रदेश के मुख्यमंतरी हो गया देतनात ने पहले धमतरी में चुनावी रैली को संबोधित किया और इसके बाद उन्होंने रायगड में भी चुनावी रैली की इस रैली में उन्होंने 36 गड़ में कॉंग्रेश शासन के दौरान राज्य और इसके लोगों की अनदेखी का रूप लगाया 36 गड़ जैसे राज्यों को विरासत में कॉंग्रेश ने नकसल बाद दिया मित्रोफ कॉंग्रेश की इस अराजक्ता पूर्ण विभाजन कारी और अलगावाद और अराजक्ता को बढ़ावाद देने की इस दुरवी संदी को पूरी तरह समप्त करने के लिए लोग तंत्र में एक औसर पांच वर्स में हम सब के सामने आता है कॉंग्रस अध्यक्ष राहूल गानी ने 36 गड़ के दौरे के दूसरे दिन कल कोरबा, कबीर धाम, बिलासपुर और दुर्ग में आम सभाएं की उन्होंने कोरबा के कटगोरा में अपनी पहली रैली में रोजगार और जमीन के मुद्दे पर जोर दिया उन्होंने आरोप लगाया कि यहां लोगों से जमीन चीनी जाती है, लेकिन मुआफ़जा नहीं मिलता और जमीन चीनने के बाद भी उद्योग नहीं लगता, फिर भी उनकी जमीन वापस नहीं दी जाती है जब आपको सही कॉंपेंटेशन भी नहीं लगता कॉंग्रेस पार्टी के यहां सरकार आने वाली है, तो मैं आपको यहां से आश्वासत देना चाहता हूँ कि जैसे ही 36 बर में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी, वैसे ही जमीनी अधिकरन बिल 36 बर में हम लागू करते हैं कुछ और रहे हम खबरें, चक्रवाती तूफान गाजा आज शाम तमिलनाडू के पंबान और कडलूर तटी एक शित्रो को पार कर सकता है मौसा में भाग ने अलर्ट जारी करते हुए कहा है कि चक्रवात गाजा के कमजोर होने से पहले तमिलनाडू, दक्षन, आंधर प्रदेश के तटी एलाखों में हालाद बिगर सकते हैं दक्षनी तमिलनाडू और पुदूचेरी टट पर आने वाले चक्रवात गाजा को देखते हुए भारते नौसेना को भी हाई अलर्ट पर रखा गया है इसके लावा दो भारते नौसेनिक जहास अतरिक्त गूता खोर, डॉक्टर, हवा, वाली, रबर की नाओ, हेलीकॉप्टर और राहत सामगरी के साथ तयार है तमिलाडू सरकार पहले ही 3500 बचावकर्मी को तयार रखा हुआ है तमिलाडू के तंजोर, तिरुवर रूर, पुडुकोटई, नागपटिनम, कुडलूर और रामनादपुरम के स्कूलों को और कॉलेजों को भी आज बन रखा गया है चक्रवाती तूफान के मदे नजर, पुदुचेरी और कराईकल में भी आज सारे स्कूल कॉलेज बन रहेंगे किंद्रे जलायोग ने बांधों पर लगातार नज़ा रखने की सला दी है लोगों को ठहराने के लिए शिवर तयार है जिला मुख्याले में एक नियंतरन कक्ष बनाए गया है जो 24 घंटे काम करेगा मचवारों को समुदुरी तर्टों से दूर रहने की सला दी गई है देश निकल अंतरिक्ष शेत्र में एक और कामियाबी हासल की कल शाम श्रीहरी कोटा के सतीश धवार अंतरिक्ष केंद्र से देशकार नवीन तब संचार उग्रे जीसेट 29 को सफलता पूरवक लॉंच किया गया अपनी दूसरे उडान में जीएसलवी MK3 रॉकेट ने जीसेट 29 उग्रे को करीब 16 मिनट में इसके शुरुवाती भूस्थिर का क्षा में स्थापित किया इस मिशन इस बेर इंपॉर्टन मिशन रिगार्डिंग जीएसलवी मात्री प्रोग्राम अस वेल जीसेट स्थालेदव यस्ट यसिए जीस टार्जिक सी जीस को यसेड़ सक्सकोल शौग्त शॉसके श्चेसलवी मिशन ऑ जीसेटर केंन श।रुवाती रॉकेहिं जीए控宁न। फिर जीक frase जीक को ऑते से लिए ङुस्थश को शितितान हे रॉकेट ऑ Kenya स्वेट ओिसे ौन प्रक्षेपड के साथ ही राष्ट्रे इंद्रिक्ष जिन से इसरो चार टन तक के भारी प्रक्षेपड़ों के लिए तयार हो जाएगी इसकी सफलता से अगले साल के महतुपूर्ण मिशन चंद्रयान टू के लिए भी सहायता मिल सकेगी जीसाइट 29 उग्रे के सफल प्रक्षेपड की बाद डेटा हस्तान अंतरन की गती बढ़ेगी राश्पती उपराश्पती उप्रधान मंतरी ने जीसाइट 29 के अंतरक्ष में सफल प्रक्षेपड पर विग्यानिकों को बढ़ाई दी है राश्पती रामनात कोविञ ने ट् mayoría क्षेपड करके इसरो के विग्यानिकों को इस काम्याबी के लिए बढ़ाई दी है उपराश्पती उप्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने उप ग्रे और जीसाइट के सफल प्रक्षेपड पर विग्यानिकों को बढ़ाई दी है भारती प्रशासनेक सेवा के फाउंडेशन कोर्स के प्रशिक्षू अधिकारियों ने कल हिद्राबाद में उपराशपती एबविंका एनाइडू से मुलाखात की जोनान उपराशपती ने प्रशिक्षू अधिकारियों के कोजनता की हितों को सर्वो पर ही रखते हुए काम करने के लिए कहा है उन्होंने का कि अधिकारियों को खुद को स्थिती के हिसाब से ढालते हुए पुरानी प्रथाओं को बदलने के दिशा में काम करना चाहिए ताकि लोग कल्यार के कामों में तेजी लाई जा सके वो प्राश्पती ने देश में सामाजिक, सांस्क्रितिक, भाश्चाई, धार्मिक और आर्थिक मत भेदों को दूर करने पर भी जोड़ दिया उन्होंने का कि निर्णे लेने और विकास के कामों से जुड़े जिन्डे में आम आदमी की भूमिका भी होनी चाहिए वो प्राश्पती ने अधिकारियों से कल्यार संबंदित मुद्दो समेत विभिन सामाजिक, आर्थिक मुद्दो पर चर्चा की प्रशिक्षु अधिकारियों को उनके पेशेवर जीवन में सफलता के लिए शुब कामनाय भी दी प्राश्पती है that India's growth story would gain the much required momentum and direction. दिल्ली की प्रगती मैदान में इस साल का trade fair कल से शुरू हो गया है लेकिन हर साल के मुकाबले इस बार मेले का योजन ञोटे स्तर पर किया गया है यूजन है इसकी वजय है प्रगती मैदान के बड़े हिस्से मे चल रहा निर्मान का रहे है ट्रेड फेर में हर साल खरीब 6,000 प्रतिभागी शामिल होते थे लेकिन इस बार जगा की कमी के चलते यहां 800 प्रतिभागी ही हिस्सा ले रहे हैं राजधानी दिल्ली के प्रगती मैदान में बुधवार से 38 में भारतिय अंतराश्ट्रे व्यापार मेले की शुरुवात हुई इस बार मेले की थीम महात्मा गांधी से प्रेरित है जिसका नाम रूरल एंटरफ्राइज इन इंडिया रखा गया है ट्रेड फेर में भारत की पार्टनर कंट्री अफगानिस्तान और फोकस कंट्री नेपाल है जबकि फोकस राज्य जहारखन को बनाया गया है पिशली बार की तरह इस बार भी पाकिस्तान ने ट्रेड फेर में हिस्सा नहीं लिया है इस बार ट्रेड फेर में भारत के साथ 15 देश शामिल हैं जिन में अफगानिस्तान, नेपाल, चीन, हौंग कॉंग, किर्गिस्तान, इरान, मैमार, नीदरलंड, दक्षन अफरीका, दक्षन कोरिया, थाइलंड, टर्की, टूनीजिया, वियतनाम और यूएई शामिल है हर साल जो मेला प्रगती मैदान के बहुत बड़े हिस्से में आयोजित होता था, इस बार निर्मान कारियों के चलते वो सिर्फ 20 फीसदी हिस्से में लगा है यानि इस बार लोगों को ट्रेड फेर में कम स्टॉल देखने को मिलेंगे ट्रेड फेर 14 नवंबर से 27 नवंबर तक चलेगा और पहले चार दिनों तक सिर्फ कारोबारी ही ट्रेड फेर का दौरा कर सकेंगे उसके बाद 18 नवंबर से मेले को जनता के लिए खुल दिया जाएगा ट्रेड फेर के मद्दे नजर दिल्ली मेट्रो ने भी खास इंतजाम किया है लोगों को दिल्ली मेट्रो के 66 स्टेशनों पर ट्रेड फेर की टिकेट मिल सकेगी हालां कि भारी भीड के चलते प्रगती मैदान मेट्रो स्टेशन को टिकेटिंग काउंटर की लिस्ट से बाहर रखा गया है अनुदिवान राजसभा टीवी और एह मंतर आश्टे खबर में ब्रिटिश सरकार के कैबिनेट मंतरियों ने पांच घंटे के लंबी चर्चा के बाद ब्रिटेन के यूरोपिय संग से बाहर जाने के संबंदित समझोते पर प्रस्तावित मसौदे पर मोहर लगा दी है लंदन में हुई इस बैटेक में कैबिनेट ने भविश्य में ब्रिटेन और यूरोपिय देशों के बीच के रिश्टों के संबंद में एक राजडिते घोशना पत्र पर भी मोहर लगाई है प्रधान मंतरी तरेसा में ने कहा है कि ये एक निर्नाएक फैसला है और उन्हें पूरा भरोसा है कि ये देश के हित में है तरेसा में आसनसद में इस फैसले पर बयान देंगी हाला कि इस मसौदे को लेकर प्रधान मंतरी में को विरोध का भी सामना करना पड़ा है बात खेलों के आथ से दिली में दसवे महिला विश्व मुक्यबाजी चांपिनशिप का आगाज होने जा रहा है भारत की दस मुक्यबाज विश्व चांपिन बनने की एरादे से रिंग में उतर रही हैं और इस समय पूरे देश की नजरें एक बार फिर मेरे कौम पर हैं जो रिकॉर्ड छटी बार स्वान पदक जीतने के लिए खेलेंगी चांपिनशिप में 72 देशों के 300 मुक्यबाज इस्सा ले रहे हैं महिला विश्व मुक्यबाजी चांपिनशिप 24 नमबर तक चलेगी जीते हैं पहले मैच में भारत ने नियुजिलेंड को 34 रनों से माद दी थी तो वहीं अगले मैच में पाकिस्तान को साथ विकेट से हराया था दोनों मैचों में टीम ने शांदार प्रदर्शन किया पहले मैच में कप्तान हर्मन प्रीत ने शांदार शतक जमाया था और इसे के साथ फिलाल सुबर नौ बजे की खमरों में मेरे साथ इतना ही ब्रेक के बाद विशेश में देखिए जलता कालिफोर्निया नमस्कार